नमस्कार मित्रों, sandeep gyan यूट्यूब चैनल में आपका फिर से स्वागत है एक लेटेस्ट अपडेट के साथ जो निकल रही है राजस्थान पुलिस कांस्टेबल की जो एग्जाम लगी है उससे लेकर। यदि आपने राजस्थान पुलिस कांस्टेबल का एग्जाम नहीं दिया है तो इस वीडियो को लाइक करके यहीं बंद कर सकते हैं, अन्यथा इस वीडियो पे बने रहें। हम आज को तर्क वितर्क के माध्यम से ये बताएंगे कि, कि राजस्थान पुलिस का पेपर आउट हुआ है या नहीं। तो यहाँ मित्रों सबसे पहले आप यहाँ देख सकते हो कांस्टेबल भर्ती परीक्षा आज की न्यूज़ है। इसके बाद में हम आपको खुशखबरी देने जा रहे हैं। यहाँ देख सकते हो पहले ऑनलाइन अब ऑफलाइन भी पहल। तो राजस्थान का जो तन प्रशासन है वो एकदम फैल, ठीक है। भास्कर ने अच्छा लिखा है यहाँ इसके लिए। इसके बाद दूसरी पारी का पेपर पहले में बटा, लीक माने से डीजीपी का इनकार। डीजीपी ने भाई इनकार कर दिया है। डीजीपी ने पहले तो चुप्पी साध रखी थी, अब यानी कि वो बहुत व्यस्त हैं, इसलिए उन्होंने ये कहा है कि पेपर लीक नहीं हुआ है। हम उसकी जो बयानबाजी है वो दिखाएंगे आपको। तो सर्वप्रथम यहाँ हम लेते हैं डीजीपी ओपी गहलोत्रा को। तो ओपी गहलोत्रा ने क्या कहा है, सबसे पहले आप यहाँ देख सकते हो। किसी ने खुद को व्यस्त बताया, किसी ने दूसरों पर टाला। देखिए यहाँ डीजीपी का उत्तर क्या है। डीजीपी पेपर आउट होने के बारे में उन्होंने भास्कर से पूछा। डीजीपी ओपी गहलोत्रा बोले व्यस्त हूं, कांस्टेबल भर्ती परीक्षा का प्रश्न पत्र लीक नहीं हुआ है, मैं थोड़ा व्यस्त हूं, आईजी भर्ती से बात कर लेना। ठीक है, ये जो तर्क है वो डीजीपी ओपी गहलोत्रा का है। भाई हम कह रहे हैं विश्वास के तौर पर कह रहे हैं कि पेपर आउट नहीं हुआ है, पेपर आपकी गलती से दोनों जो पारियां हैं उनमें सेम पेपर बांटा गया है। हम ये नहीं कि पेपर आउट हुआ है, अच्छा हुआ है पेपर। इस बार जो प्रशासन है वो अच्छे से काम कर रहा था, मतलब अच्छे प्रबंध थे पेपर आउट न होने के। तो यहाँ आपकी बड़ी गलती हम यही मान रहे हैं कि आपने सुबह का पेपर इवनिंग में बांट दिया है, वो पेपर हमें दोबारा चाहिए। क्योंकि उस वक्त क्या है कि सभी जो पंद्रह बीस जो भी बंदे यहाँ सेंटर में होते हैं, ढाई सौ पाँच सौ, वो बाहर आकर सभी पेपर देखते हैं, इस प्रकार का पेपर आ रहा है, तर्क वितर्क करते हैं आपस आपस में बैठ के पाँच दस लोग कि ये इसमें ये क्वेश्चन हो सकता है, इसमें यही क्वेश्चन हो सकता है। तो शायद ये क्वेश्चन जो बाहर अन्य सेंटर के बाहर थे उसको ध्यान में आ गए हैं और करीबन पाँच सौ छः सौ ने उनके जो उत्तर है वो सही भी कर दिए होंगे। इसके बाद में जो नेक्स्ट है राजीव एडीजी राजीव शर्मा बोले आईजी से पूछो पेपर लीक हुआ है या नहीं। यहाँ देखिए आप, एडीजी राजीव शर्मा बोले आईजी से पूछो पेपर लीक हुआ है या नहीं, इस बारे में आईजी भर्ती से ही बात करो, यहाँ पूरी जानकारी वो ही दे पाएंगे। तो यहाँ डीजीपी के पास कोई जानकारी नहीं है, वो ओनली जानकारी किसके नाम पे स्थानांतरित कर रहे हैं, आईजी भर्ती सेल के। इसी के बाद नेक्स्ट है आईजी प्रशाखा माथुर ने शादी चुप्पी, तो उन्होंने कहा अभी तक उसने कोई जवाब नहीं दिया है। आईजी भर्ती प्रशाखा माथुर ने व्यस्त होने की बात कहकर मिलने से मना किया है, कॉल रिसीव नहीं किया, मैसेज का भी जवाब नहीं दिया। तो यहाँ देख सकते हो आईजी प्रशाखा माथुर ने क्या कहा है इसके बारे में। तो आप यहाँ देख सकते हो कहीं ना कहीं प्रशासन से चूक जरूर हुई है। यहाँ सेकंड पार्ट का जो फर्स्ट पार्ट में सेकंड पार्ट में जो सेम पेपर दिया गया है उससे यही है कि राजस्थान पुलिस का पेपर लीक हुआ है। आप आंदोलन कर रहे हैं, अच्छा है, हनुमानगढ़ में जो छात्र आंदोलन कर रहे हैं, यहाँ मैं ओपन यादव जी से विशेष निवेदन है कि कृपया आप बेरोजगारों के लिए लड़ें, नहीं हो सके तो पंद्रह तारीख का जो पेपर है वो कृपया दोबारा कराने की कोशिश करें। और इसी के साथ राजस्थान पुलिस मुख्यालय की ओर से हमें क्या बेस्ट न्यूज मिल रही है वो हम आपको बता देते हैं। थोड़ी इसकी इसके बाद में यहाँ देख लेना, कांस्टेबल के तेरह हजार एक सौ बयालीस पदों के लिए पंद्रह लाख ने आवेदन किए थे। दोनों करीब दोनों दिन करीब ग्यारह पॉइंट पाँच लाख युवकों ने परीक्षा दी। मार्च में परीक्षा ऑनलाइन ऑनलाइन हुई थी, लेकिन नकल के कारण निरस्त हुई थी। यह आपको पहले जानकारी होगी, लेकिन अब ऑफलाइन कौन सी सफल हो गई है आपकी एग्जाम। इसके बाद में हम बात सीधा आपको खुशखबरी के बारे में, तो सर्वप्रथम आप यहाँ देख सकते हो खुशखबरी उन कैंडिडेट्स के लिए जिनका पेपर क्लियर हो रहा है। जो आपकी उत्तर कुंजी है, आंसर की है, वो बाईस से बीस से बाईस के बीच आ जाएगी। और उस पर यदि आपको विभाग के द्वारा कुछ गलत उत्तर दिया गया तो उस पर आप आपत्ति दर्ज करा सकते हो। यही इसमें कहा गया है। ये ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको लेटर मिल जाएगा, वहाँ एक लिंक भी सक्रिय हो गया है जिससे आप आपत्ति वगैरह दर्ज करा सकते हैं। अपने जो रजिस्ट्रेशन आईडी है या एसएसओ आईडी के माध्यम से सुविधा होगी, उस पर जाके आप आपत्ति दर्ज करा सकते हो। तो ये था राजस्थान पुलिस संबंधित लेटेस्ट अपडेट। तो यही कहेंगे कि राजस्थान पुलिस का जो एग्ज़ाम है वो दोबारा कराने की पूरी कोशिश तो नहीं कर सकते, क्योंकि लंबी भर्ती प्रक्रिया है, काफ़ी युवा हैं, इसलिए मेरे हिसाब से ये भर्ती प्रक्रिया दोबारा नहीं हो सकती। हम सरकार से ये अनुरोध करते हैं हाथ जोड़ के कि जो पंद्रह तारीख को जो पेपर हुआ है कृपया वो तो आप दोबारा करवा सकते हैं, क्योंकि आपको इसका सबूत मिल रहा है, पेपर डबल बटा गया है, तो आप कृपया उस पर थोड़ा सा ध्यान दें कि छात्रों पे भी, स्टूडेंट जिन्होंने मतलब 2013 से तैयारी कर रहे हैं, छः सात से हासिल तैयारी कर रहे हैं, कोचिंगों में दिन रात मेहनत करते थे, उनके लिए ज़रा तो सोचिए, क्योंकि पेपर आपकी गलती हुई है पेपर बांटने में, तो आप अपनी गलती स्वीकार करें और छात्रों के लिए कुछ आप कर सकते हैं। मेरा आपसे यही निवेदन है कि कृपया इस वीडियो को शेयर करना, ताकि किसी अधिकारी या किसी जो प्रशासन के अधिकारी उसके पास ये वीडियो हमारा पहुंच जाए और कहीं ना कहीं हमारी जो आवाज़ है वो बुलंद हो जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।